बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my channel Asif Brain Academy. आज की वीडियो में हमने डिस्कस करना है assignment नंबर वन का question number two B part. Question number two का बी पार्ट है वो आज हमने डिस्कस करना है। इससे पहले हमने बाकी तमाम क्वेश्चंस ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं। अगर वो करना चाहते हैं तो उन सब का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। आप उनको वन बाय वन देख सकते हैं। आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, अगर आप business mathematics में अच्छे मार्क्स लेना चाहते हैं तो assignment 1 और 2 के एक एक करके क्वेश्चन को अच्छे तरीके से सॉल्व करें। क्यों? क्योंकि 20 से 30 मार्क्स का जो पेपर है वो असाइनमेंट्स में से ही आता है, ठीक है। तो ये अपने माइंड में बिठा लें कि आपने assignment अच्छे तरीके से सॉल्व करनी है। अभी तो आपने सॉल्व करनी है, सबमिट भी करवानी है असाइनमेंट्स, तो बजाय इसके कि आप कॉपी पेस्ट करें, आप वन बाय वन एक ही क्वेश्चन को समझें और समझ के करें, ताकि आपकी assignment भी सही सॉल्व हो जाएगी और आप लोगों को क्वेश्चंस भी आ जाएंगे। वेरी गुड, ठीक है। तो चलते हैं हम अपने क्वेश्चन की तरफ, लेकिन अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिया भूला करें। लाइक ज़रूर किया जाए किया करें, क्योंकि मेरे लिए ये एक अवार्ड होता है, ठीक है। तो Question नंबर टू है, इसकी स्टेटमेंट मैंने नहीं लिखी, स्टेटमेंट मैं यहाँ पे बोल देता हूँ, ठीक है। स्टेटमेंट हमारे पास दी हुई है, find a formula for the probability distribution. आपके पास probability distribution है वो फाइंड आउट करनी है, ठीक है। Probability distribution find out करनी है, तो ये अपने माइंड में बिठा लें। आप लोगों को पता होना चाहिए कि चैप्टर नंबर टू में से probability distribution find out करना हंड्रेड परसेंट कन्फर्म क्वेश्चन है। ये probability distribution find out करने का एक ही तरीकाकार है, ये याद रखना। चैप्टर नंबर टू में से एक ही फार्मूला आपने यूज़ करना है, ठीक है। एक ही फार्मूले से क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। जो भी पेपर में क्वेश्चन आएगा चैप्टर नंबर टू में से, वो इसी फार्मूले से ही आपने सॉल्व करना है, लिहाजा इसको अच्छे तरीके से सॉल्व कीजिएगा। Question नंबर टू का ए पार्ट भी इसी फार्मूले से है, बी पार्ट भी इसी फार्मूले से सॉल्व कर रहे हैं हम, ठीक है। दो फैमिलीज हैं, ठीक है। क्वेश्चन में ये पूछा गया कि दो फैमिलीज हैं, उसमें हमने probability distribution find out करनी है नंबर ऑफ बॉयज़ की। नंबर ऑफ बॉयज़ की probability distribution find out करें विद थ्री चिल्ड्रन, तीन बच्चे हैं, तीन चाइल्ड हैं, ठीक है। Assuming equal probability for boys and girls, याद रखना है कि जो प्रोबेबिलिटी है वो बॉयज़ और गर्ल्स के लिए सेम है, बॉयज़ और गर्ल्स के लिए सेम है। एक बात ये तो दोबारा मैं रिपीट कर रहा हूँ कि बॉयज़ और गर्ल्स के लिए अगर प्रोबेबिलिटी सेम हो तो फिर आपने क्यू की वैल्यू 0.5 पुट करनी है। बॉयज़ और गर्ल्स के लिए प्रोबेबिलिटी सेम है तो फिर आपने क्यू की वैल्यू 0.5, 1 में से 0.5 माइनस करेंगे तो 0.5 ही आएगा।
ओके, तो ये P की वैल्यू और Q की वैल्यू सेम आएगी जब प्रोबेबिलिटी सेम होगी बॉयज़ और गर्ल्स की। चलें, अच्छा ये तो हो गया। ये कहाँ से आया? मैंने अभी स्टेटमेंट में कहा है कि तीन चाइल्ड हैं, तीन चिल्ड्रन हैं, ठीक है, उसकी प्रोबेबिलिटी हमने फाइंड आउट करनी है। ओके, तो ये n इक्वल टू थ्री और probability distribution हमने फाइंड आउट करनी है। बाकी सारा तरीकाकार वही है जो हमने ऑलरेडी क्वेश्चन नंबर, अ, टू का ए पार्ट है, assignment 1 का क्वेश्चन नंबर टू ए पार्ट जो ऑलरेडी हमने डिस्कस किया है। फार्मूला में वही यूज़ करेंगे। फार्मूला यही है, P into x is equal to x equal to N C x, N C x, P की पावर x, Q की पावर n माइनस एक्स। ये फार्मूला आप लोगों ने याद रखना है। इसी फार्मूले से हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। N इक्वल टू थ्री है, P plus Q equal to one, Q equal to ये P इधर आके माइनस हो जाएगा, P की वैल्यू 0.5 पुट करेंगे तो Q की वैल्यू भी 0.5 आ जाएगी, ठीक है। अच्छा, उसके बाद n की वैल्यू यहाँ पे पुट करनी है, n की जगह पे थ्री आ जाएगा, P की वैल्यू आपने पुट करनी है 0.5, Q की वैल्यू भी आपने पुट करनी है 0.5, n की जगह पे यहाँ पे थ्री आ जाएगा। ओके, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये तो क्लियर हो गया होगा, सही समझ आ गई होगी। उसके बाद अब हमने क्या करना है, जब यहाँ पे लिखा हुआ आ जाए ना n इक्वल टू थ्री, तो आप लोगों के माइंड में ये तो कंफर्म होना चाहिए कि ज़ीरो से स्टार्ट करना है आपने और थ्री तक लेकर जाना है, ठीक है। चलें, तो पहले आपने ज़ीरो, x की जगह पे ज़ीरो लिख लेंगे, ठीक है, x की जगह पे आपने ज़ीरो लिख लेना है। ओके, अब हम बात करते हैं इसकी थ्री सी ज़ीरो, इसका आंसर वन कैसे आया? आपने कैलकुलेटर निकालना है, पहले थ्री लिखना है, थ्री लिखने के बाद आपने एन सी आर का बटन प्रेस करना है। एन सी आर कैलकुलेटर के जो बटन है उसमें उसके ऊपर लिखा हुआ है एन सी आर, वो प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद आगे लिखा हुआ है ज़ीरो, तो वो ज़ीरो लिख लेना है। फिर आपने इक्वल का साइन प्रेस करना है, इक्वल का बटन, तो फिर आपके पास ये आंसर आ जाएगा वन। अच्छा, उसके बाद 0.5 की पावर ज़ीरो है, किसी भी नंबर की पावर ज़ीरो हो तो उसका आंसर वन आता है। क्लियर है? अच्छा, उसके बाद थ्री में से ज़ीरो माइनस करेंगे, बाकी थ्री रह जाएगा, और 0.5 की पावर थ्री लेंगे तो 0.125 आ जाएगा। और जब हम 0.125 को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आ जाएगा 0.125। क्लियर है ना? उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को इस पॉइंट की तो समझ आ गई होगी। अच्छा, अब हमने क्या करना है, x की जगह पे वन पुट कर देना है। जहां पे ज़ीरो लिखा हुआ है वहां पे हम वन पुट कर देंगे, यहाँ पे भी वन आ जाएगा, यहाँ पे भी वन आ जाएगा और यहाँ पे भी वन आ जाएगा।
थ्री सी वन, यहाँ पे आपने क्या करना है, थ्री, उसके बाद एन सी आर का बटन प्रेस करना है, फिर वन प्रेस करना है, इक्वल का साइन प्रेस करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा थ्री। वो यहाँ पे लिख दिया मैंने। ज़ीरो पॉइंट फाइव की पावर कितनी है, वन है, तो अगर पावर वन हो तो यही वैल्यू आपने लिख लेनी है। थ्री में से वन माइनस करेंगे बाकी टू बचेगा, और ज़ीरो पॉइंट फाइव की पावर टू लेंगे तो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव आ जाएगा। इन तीनों को मल्टीप्लाई करें ज़ीरो पॉइंट थ्री सेवन फाइव, ये आंसर आ जाएगा। इन तीनों को आपने मल्टीप्लाई करना है तो आंसर क्या आएगा, ज़ीरो पॉइंट थ्री सेवन फाइव। अब क्या करना आपने, x की वैल्यू टू पुट करनी है। जहां पे ये वन लिखा हुआ है ना वहां पे आप टू लिख देंगे, बाकी सारी वैल्यू सेम आएगी। ठीक है, चलें अब टू लिखा तो इसकी वैल्यू यहाँ पे आगे आगे एक स्टेप मैंने छोड़ा है, वो आप लोगों ने खुद करना है। ये आप लोगों पे, आप लोगों पे छोड़ रहा हूँ, आप लोगों ने अच्छे तरीके से इसको करना है ताकि आप लोगों को भी पता हो कि आपकी माइंड में ये क्वेश्चन आया भी है या नहीं आया, कि इसको सॉल्व करने से ये आंसर आता है या नहीं, ये आप लोगों ने खुद करना है। ठीक है, इन तीनों को मल्टी, इन तीनों का आंसर लिखना है, यहाँ पे लिखने के बाद इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आंसर आएगा। फिर उसके बाद आपने क्या करना है, एक्स की जगह पे थ्री पुट करना है, जहाँ पे टू है वहाँ पे अब थ्री आ जाएगा, टू की जगह पे थ्री थ्री आ जाएगा। तो इसका भी आंसर नीचे लिखना है, इसका आंसर भी नीचे लिखना है, इसका आंसर भी नीचे लिखना है, तीनों को मल्टीप्लाई करना है तो ये आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट वन टू फाइव। ये आप लोगों ने खुद करना है। ये दो स्टेप्स मैंने आप लोगों पे छोड़े हैं, आप लोगों ने अच्छे तरीके से कर लेना है। ठीक है, अगर तो आप लोगों को क्वेश्चन की समझ आई है तो वीडियो को यार लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।